असलाम अलेकुम आप देख रहे हैं सीक्रेट न्यूज लाइफ एहब खबरों के साथ मैं हूं सना पुशी नदर डालते हैं अब तक की हेड्लाइन्स पर चीन ने हमालिया में भारती सरहत के करीब दुनिया का सबसे बड़ा रैम बनाने का मनसूबा त्यार कर लिया 2006 तक कार्बन फ्री मकसद के लिए बीजिंग ने तिपबत में पन बिजली मनसूबों पर अपनी कोशिशे दुगना कर दी इंसानी हकोग ग्रोप मोहालियाती माहरीन की पन बिजली के मनसूबों पर तनकीद चीन ने हमालिया के दामन में भारती सर्थ से महस 30 किलो मीटर दूर दुर दुनिया का सबसे बड़ा पन बिजली डैम बनाने का मनसूबा त्यार कर लिया है 2006 तक कार्बन फ्री के मकसद के लिए बिजिन ने तिबबत में पन बिजली मनसूबों पर अपनी कोशिशे दुगना कर दी है दूसरी जाने इंसानी हकोग के ग्रोप और मोहालियाती माहरीन ने पन बिजली के मनसूबों पर तनकीद की है तिबबत इंस्टिट्ट के शौबा मोहालियात के सरबरार टेमपा गिल्टसन ने कहा है कि तिबबती बाशिदों ने अपनी जमीन पर जो कुछ गुदरती महाल देखा और सुना था वो सब कुछ खो दिया है ख्याल रहे कि चीन की कम्योनिस्ट पार्टी सी सी पी ने 1950 में तिबबत को अलहाग किया था टेमपा गिल्टसन ने कहा है कि चीनी कब्जे से पहले हमारे पास कोई डैम नहीं थे इसलिए नहीं कि हम इसको नुकसान पहुंचाने के काबल नहीं थे बलके इस वज़े से कि हमें दर्याओं का बेहत एहतराम है उन्होंने बताया कि यहां एक इंतहाई सक्त रिवायत है कोई भी बाज नहरों के करीब नहीं जाएगा और नहीं कोई ऐसा काम करेगा जिससे दर्यासन निकलने वाली नहर या दूसी नहर को नुकसान पहुंचे यहां तक आपको कवनीन की भी जरूरत नहीं क्यूंकि हर तिबती इसकी पास्तारी करता है उन्होंने कहा कि चीन अपनी तरकी के लिए कुछ भी करेगा और ये बहुत मायूस कुन बात है क्योंकि इस जमन में तिबत के बाशिंदों से मश्वरा नहीं किया गया इस हवाले से उन्होंने कहा कि मजूजा मेगा डैम साइक भारती सरहत से सिर्फ 30 किलोमेटर की दूरी पर है आपने जान भी मजीद अफसिलात के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइड आवाजी.com